हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का मैं बड़ा ही वार्म वेलकम करता हूं आपके अपने और हमारे चैनल पे। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपने इस चैनल पर worksheet number 36। Student, worksheet number 36 हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और ये class9th की worksheet होगी और इस क्लास की नाइन्थ की worksheet है और ये डेट जो है, ये डेट 25 सितंबर 2020 की worksheet है। इसमें स्टूडेंट्स आपको इस प्लेस पे आपका नाम लिखना होगा और इस प्लेस पर आपके टीचर का नाम लिखना है। आज हम लोग math सब्जेक्ट, math सब्जेक्ट की worksheet को डिस्कस करेंगे और इस math सब्जेक्ट की worksheet में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं area and perimeter. Students, what is area? आखिर एरिया होता क्या है? तो स्टूडेंट्स, आप जिस कमरे में इस समय बैठकर, जिस जगह पे बैठ के आप एज्यूम कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, उस वीडियो को देखते हुए आपको उस कमरे के अंदर जहाँ तक आपके उस कमरे में नज़र जा रही है वो पूरा उस कमरे का एरिया है। यानी कि जहाँ जहाँ तक इसकी बाउंड्रीज़ हैं और उस बाउंड्री के अंदर का जितना भी पार्ट है जहाँ पर आप बैठे हो वो क्या होता है, एक एरिया होता है। यदि हम पेरीमीटर की बात करते हैं तो उस कमरे की जो दीवारें हैं उन दीवारों का हम सम कर कर जोड़ लेते हैं तो वो कहलाता है पेरीमीटर। अच्छा स्टूडेंट्स, नॉर्मली हम बात करते हैं इस worksheet के हिसाब से, इस worksheet में क्या बताया गया है। तो childrens, we have already study about the figure of different shapes such as square, triangle and quadrilateral. The floor of your classroom is rectangle. It is a area, its area and perimeter can be calculated. इस worksheet के अंदर जो हमारा, इस क्लासरूम के अंदर जो हमारा फ्लोर रहेगा जिसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं, जिस टॉपिक पर, वो टॉपिक स्टूडेंट्स हमारा ट्रायंगल से रिलेटेड होगा। स्टूडेंट्स, पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल की अगर हम बात करते हैं तो पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, two into L plus B. Two into L plus B यानी कि टू इंटू ब्रैकेट में एल, एल यानी कि लेंथ प्लस ब्रेथ, बी मतलब ब्रेथ। स्टूडेंट्स, यदि हम लोग बात करें कि एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होगा, ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, तो याद रखिएगा ट्रायंगल का एरिया होता है लेंथ इनटू ब्रेथ। इसी बात को यदि हम लोग हिंदी में जानें, हिंदी में स्टूडेंट्स आपकी worksheet है Hindimedium वालों के लिए, वो भी यहाँ पे डिस्कस करी जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Hindimedium और englishmedium दोनों को हम लोग साथ लेकर चलने वाले हैं क्योंकि एकता में ही शक्ति होती है। स्टूडेंट्स, विषय हमारा जो है वो गणित होगा और आज हम लोग जो है वर्कशीट नंबर 36 डिस्कस करने वाले हैं। और आज की जो तिथि होगी, जिस तिथि की ये वर्कशीट है वो 25 सितंबर 2020 की है और कक्षा 9 के स्टूडेंट्स के लिए है। स्टूडेंट्स, आपको अपना नाम इस जगह पे भरना है और इस जगह पर जो है अपने अध्यापक का नाम डालना है और फिल करना है यहाँ पर। स्टूडेंट्स, इस worksheet के अंदर आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिस विषय को लेकर बात करने वाले हैं, वो विषय है क्षेत्रफल और परिमाप। अच्छा, क्षेत्रफल क्या होता है? अभी मैंने आपको पहले बताया यही बात कि क्षेत्रफल को हम लोग इंग्लिश में एरिया बोलते हैं और परिमाप को इंग्लिश में पेरीमीटर बोलते हैं। और हमने बताया अभी पिछली कुछ सेकंड्स पहले ही कि एरिया जो होता है, मान लो कि आप जिस कमरे के अंदर बैठे हो, इस कमरे में ही जहाँ तक आपकी दीवारों तक, जिस दीवार तक आपकी नज़र जा रही है, वो पूरा इस कमरे का एरिया होगा। और परिमाप क्या होगा? परिमाप हमने कहा जो चारों तरफ की दीवारें हैं, इन दीवारों को जोड़ लो, वो परिमाप होगा। स्टूडेंट्स, अगर हम इस worksheet के हिसाब से बात करें, इस worksheet में क्या बोला गया है, तो इस worksheet में बोला गया है बच्चों आप विभिन्न आकार की आकृतियां जैसे कि वर्ग और त्रिभुज और चतुर्भुज के बारे में पढ़ चुके हैं। आपने पढ़ा है अभी पिछली क्लासेस में कि त्रिभुज क्या होता है, वर्ग क्या होता है और चतुर्भुज क्या होता है, आयत क्या होता है, ये सब आप पिछली क्लासों में पढ़ चुके हैं। और इस क्लास में जिस टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जिसके क्षेत्रफल और परिमाप के बारे में बात करने वाले हैं, वो है आयत। आयत का यदि हम परिमाप जानें, आयत यानी कि रेक्टेंगल का अगर परिमाप जानें तो वो दो गुणे ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई होती है, यानी कि टू इंटू ब्रैकेट में एल प्लस बी। स्टूडेंट्स, हमने क्या कहा? हमने कहा अगर आयत का परिमाप जानने का प्रयास करें तो हमें क्या पता चलेगा कि दो गुणे ब्रैकेट में एल प्लस बी। और क्षेत्रफल की बात करें, यदि हम सिर्फ क्षेत्रफल जानने का प्रयास करें तो क्षेत्रफल क्या होता है हमारा? क्षेत्रफल होता है स्टूडेंट्स, क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। अब आपको यदि आयत क्या होता है ये पता नहीं है तो आपको ये आयत कुछ इस प्रकार से होता है। देखिए अभी मैं आपके लिए ड्रॉ कर रहा हूँ, कुछ इस प्रकार का होता है आयत, ठीक है। इसमें जो आपकी ये वाली साइड जो है, इस वाली साइड और इस वाली साइड को हम लोग बोलते हैं आपको चौड़ाई, और इधर की ये जो साइड है और इधर की ये वाली जो साइड है, तो स्टूडेंट्स इधर की ये वाली जो साइड है इसको बोला जाता है लंबाई, ठीक है।
Students, the unit of measurement of length and breadth, length और ब्रेथ को मेजर करने वाली जो यूनिट होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, मीटर बोलते हैं या फिर सेंटीमीटर बोलते हैं। As a perimeter is also of, as a perimeter is also of the length of the boundary of shape, so the unit of measurement of perimeter is also taken as metre and centimetre. देखिए, जब लेंथ और ब्रेथ की यूनिट मीटर और सेंटीमीटर में होगी तो पेरीमीटर में हम लोग किसका किसका यूज़ कर रहे हैं, जब लेंथ और ब्रेथ का ही यूज़ कर रहे हैं तो पेरीमीटर की भी यूनिट क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, मीटर और सेंटीमीटर। अच्छा स्टूडेंट्स, जब प्लस करते हैं तो आपको भी पता है किसी भी प्रकार का वहाँ पर जो है मीटर और पेरीमीटर एक दूसरे से मल्टीप्लाई नहीं होते हैं, स्क्वायर फॉर्म नहीं करते हैं। When we multiply any numbers then it takes square if same. हमने कहा यदि किसी नंबर को हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका क्या हो जाता है, ऊपर स्क्वायर हो जाता है। उसी प्रकार से unit of measurement of area in any figure, किसी भी फिगर का यूनिट ऑफ मेजरमेंट देखें तो स्क्वायर मीटर हो जाएगा, स्क्वायर सेंटीमीटर हो जाएगा। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि मल्टीप्लाई कर रहे हैं और मल्टीप्लाई करने पे लेंथ के साथ भी एम मिल रहा है और साथ में ब्रेथ के साथ भी एम मिल रहा है। और हमने अभी पिछली क्लासेस में पढ़ा था जब लेंथ और ब्रेथ के साथ एम मिलता है तो उस एम का क्या हो जाता है, स्क्वायर हो जाता है। यानी कि जब two same numbers multiply, when two same numbers multiply then it gives square of number, तब वो क्या देते थे, स्क्वायर ऑफ नंबर दे देते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, आगे अगर हम बात करते हैं एरिया ऑफ ट्रायंगल की, किसकी बात करें, एरिया ऑफ ट्रायंगल की, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है स्टूडेंट्स, एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल स्टूडेंट्स क्या हो जाता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल हो जाता है half base into height. Half base into height क्या हो जाता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल हो जाता है, one by two into base into height. अच्छा बेस क्या होता है, स्टूडेंट्स के दिमाग में कई बार ये बात आती है कि हम किस चीज़ को बेस मान लें और किस चीज़ को हाइट मान लें। तो स्टूडेंट्स ये छोटी सी जो बातें हैं इनको अभी हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। अभी आपको जो है जो फॉर्मूले याद रखने हैं इसमें, अभी जितना याद डिस्कस करा है उसमें जो बातें याद रखनी है, एक बात तो आपकी ये हो गई कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है और एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, और दूसरा एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है।
अब इस चीज़ को रिकॉल कर लेते हैं एक बार और फिर Hindimedium वालों बच्चों के साथ भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है, अ, two into length plus breadth, ठीक है। और एरिया ऑफ रेक्टेंगल स्टूडेंट्स क्या होता है, एल इंटू बी। उसी तरह ये एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, तो half base into height. Students अब Hindimedium वाले बच्चों के लिए भी हम थोड़ा सा डिस्कशन ले आते हैं। Hindimedium वाले बच्चे जानते हैं कि लंबाई या चौड़ाई मापने का मात्रक जो है वो मीटर होती है और सेंटीमीटर होती है। इसके अलावा और भी मात्रक होती हैं, मिलीमीटर भी होती है, ठीक है, और किलोमीटर भी होती है, पर हमें जो यूज़ करनी है वो यही दो हैं आपके क्लास में। तो उसी तरीके से यदि हम परिमाप की मात्रक के बारे में बात करेंगे तो मीटर या सेंटीमीटर हो जाएगा। अच्छा स्टूडेंट्स, यदि हम समतल आकृति के क्षेत्रफल को मापने का प्रयास करते हैं तो क्या हो जाएगा, वर्गीय मीटर हो जाएगा, यानी कि मीटर पर पावर टू लग जाएगी, या वर्गीय सेंटीमीटर हो जाएगा, यानी कि सेंटीमीटर पर पावर टू लग जाएगी। ऐसा क्यों होगा? आपने पिछली क्लासेस में पढ़ा है कि जब भी कोई एक जैसे नंबर को गुणा करा जाए तो उन नंबर्स पर क्या हो जाता है, उन नंबर का क्या हो जाता है, वर्ग हो जाता है, उन नंबर का वर्ग वो देता है। तो यानी कि उस नंबर का वर्ग का मतलब है कि दो गुणे दो करेंगे तो चार आएगा, और चार क्या है, इस नंबर का वर्ग है, स्क्वायर है। तो उसी तरीके से जब भी हम क्या करते हैं, एम इंटू एम करते हैं तो क्या हो जाएगा, एम का स्क्वायर हो जाएगा, एम का वर्ग हो जाएगा। अच्छा स्टूडेंट्स, अब हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं आगे की बातों को worksheet में। स्टूडेंट्स, आगे की जो worksheet में आपके बात बताई गई है कि to calculate the area of rectangle right angle triangle we directly applied the formula by using both side connecting the right angle based and height. हम क्या करेंगे, राइट एंगल ट्रायंगल पे जो अभी फॉर्मूला हम लोग पढ़कर आ रहे हैं उसको यहाँ पर अप्लाइड करेंगे और देखेंगे कि क्या आंसर आता है। अच्छा स्टूडेंट्स, हम लोग इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में। और राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, जब भी कोई ट्रायंगल एक 90 डिग्री का एंगल बनाएगा उसे हम लोग क्या बोलते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल बोलते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल के नाम से जानते हैं। अच्छा, राइट एंगल ट्रायंगल हमने एक A B C right angle triangle ले लिया है स्टूडेंट्स। कौन सा ट्रायंगल ले लिया है, एक ए बी सी।
कौन सा ट्रायंगल स्टूडेंट्स लिया हमने, एक A B C right angle triangle ले लिया है और इस A B C right angle triangle में ए बी और बी सी हमने टेक करा है as a base and height. यानी कि हमारा कहने का मतलब है कि ये वाली जो साइड होगी स्टूडेंट्स, ए बी जो होगी तुम्हारी, ये जो ए बी, ये जो साइड ए बी आपको दिख रही है स्टूडेंट्स, ये वाली जो स्टूडेंट जो ये वाली ए बी जो साइड है आपकी, ये वाली, इस ए बी को हमने क्या माना, हाइट माना, ठीक है। और ये जो बी सी है स्टूडेंट्स, ये वाली जो बी सी वाली जो साइड है, ये हमारी क्या हो जाती है, बेस हो जाती है स्टूडेंट्स। क्या हो जाती है, बेस, ठीक है। अगर हम चाहें तो इसको भी बेस मान सकते हैं, ठीक है, इस ए बी को भी बेस मान सकते हैं और इस बी सी को भी हाइट मान सकते हैं, पर वो भी कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं, कोई वो नहीं है। बस ये याद रखिएगा राइट एंगल ट्रायंगल जिस दो लाइन पे बनेगा वही बेस और हाइट फॉर्म करते हैं। अच्छा, एरिया ऑफ ट्रायंगल अभी हम लोग पीछे पढ़ के आए हैं कि हाफ बेस इंटू हाइट होता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम बात करें अब area of triangle A B C की बात करें तो one by two A B into B C हो जाएगा, जहाँ पर ए बी क्या है, तुम्हारे इस worksheet में ए बी को हाइट लिया गया है और बी सी को क्या लिया गया है स्टूडेंट, बेस लिया गया है, ठीक है। ये क्या है, बेस है और हाइट है, याद रखिएगा। ये जो है तुम्हारी बेस है और ये वाली जो लाइन है इस लाइन को हाइट लिया गया है। अच्छा स्टूडेंट्स, Hindimedium वालों के लिए बात करें तो उनके लिए भी एक बहुत ही इजी सी बात यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं। Hindimedium वाले स्टूडेंट्स के लिए भी वही उनकी worksheet में बताया गया कि किसी समकोण त्रिभुज में समकोण बनाने वाली दो भुजाओं को लंबाई या चौड़ाई लिया जाता है। वही बात जो हमने आपको बताई कि जब किसी दो संपूर्ण त्रिभुज बनाने वाली जो भुजाएं होंगी उनको लंबाई या चौड़ाई लेते हैं। आप किसी को भी उनमें लंबाई या चौड़ाई ले सकते हैं। समकोण त्रिभुज क्या होता है, एक ऐसा त्रिभुज जिसमें 90 डिग्री का कोण बने और 90 डिग्री का कोण बनाएगी जो दो लाइनें उनको लंबाई या चौड़ाई लेंगे। जैसे यहाँ पर आप देख लो कि ये देखो एक ए बी लाइन है, ठीक है, और ये देखो एक बी सी लाइन है। ए बी लाइन और बी सी लाइन क्या कर रही हैं, आप खुद देख रहे हो इस जगह पे, यहाँ पे इस जगह पे 90 डिग्री का कोण बना रही हैं, 90 डिग्री का कोण बना रही हैं। तो इस वजह से हमने इस ए बी लाइन को क्या ले लिया, हमने ले लिया हाइट, और इस बी सी लाइन को हमने क्या ले लिया, इसको ले लिया हम लोगों ने आधार, इसको ले लिया ऊंचाई और इसको ले लिया आधार। अच्छा, ऊंचाई और आधार लेने के बाद जो हमारा फॉर्मूला था आ, कि एक बटा दो गुणे आधार गुणे चौड़ाई, क्षेत्रफल निकालना किसका, ट्रायंगल का, त्रिभुज का। तो एक बटा दो गुणे आधार गुणे चौड़ाई के हिसाब से एक बटा दो गुणे ए बी गुणे बी सी। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम लोग आगे बात करते हैं अपनी worksheet में। अब आगे बात करते हुए we can easily find out the height of any quadrilateral triangle. हम बहुत ही आसानी से किसी क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल की हाइट पता कर सकते हैं। अगर एग्जाम्पल ले लें कि हमारे पास एक ट्रायंगल है डी ई एफ, जिसकी साइड क्या है, दस दस सेंटीमीटर है। ठीक, मान लो एक ट्रायंगल है डी ई एफ जिसकी साइड दस दस सेंटीमीटर की है। ठीक है, ये एक क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल है। What is quadrilateral triangle? तो क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, एक ऐसा ट्रायंगल जिसकी तीनों साइड क्या हों, एक दूसरे के बराबर होती हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल। जब क्वाड्रिलेटरल की साइड एक दूसरे के बराबर होंगी तो इसका मतलब हमें जो है यहाँ पर क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल पर एक 90 डिग्री का कोण बनाना पड़ेगा इसका एरिया पता करने के लिए। 90 डिग्री का कोण कैसे बनाएंगे, तो याद रखिएगा क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल के मिडिल पर एक हम क्या करेंगे, परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे। ठीक, जब परपेंडिकुलर जैसे ही ड्रॉ करेंगे तो हमारे पास एक लाइन क्रिएट हो जाएगी। इस डायग्राम में आपको दिख रहा है डीजी लाइन क्रिएट हो गई, डीजी लाइन बन गई। अच्छा, डीजी लाइन फॉर्म होने के बाद कौन सी, डी और जी लाइन बनने के बाद हमारा एक यहाँ पर ट्रायंगल बन गया। ठीक है, जो आपको दिख रहा होगा स्टूडेंट्स इस जगह पे देखिए आपको दिखेगा। अभी मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ कि ये देखिए एक ट्रायंगल दिख रहा होगा। ठीक है, एक ट्रायंगल आपको शो हो रहा होगा D G E, D G E triangle जो है आपको दिख रहा होगा, है ना स्टूडेंट्स। डी जी ई ट्रायंगल के अंदर यदि हम लोग बात करें, चर्चा करें, तो हमको क्या दिख रही है डी जी ई ट्रायंगल में, डी जी साइड दिख रही है, ई जी साइड दिख रही है और डी ई साइड दिख रही है। और ये एक कैसा ट्रायंगल बन गया, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। ठीक है, राइट एंगल ट्रायंगल में स्टूडेंट्स हमारा एक पाइथागोरस थ्योरम अप्लाइड करी जाती है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, तीसरी साइड पता कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कौन सी थ्योरम लगा दी, पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम जैसे ही लगाई तो हमारा D square is equal to D E square minus E G square हो गया। ई जी स्क्वायर को माइनस क्यों करा यहाँ से, तो स्टूडेंट्स देखो, हमारी पाइथागोरस थ्योरम होती है, पाइथागोरस थ्योरम स्टूडेंट्स होती है ई डी का square plus is equal to D G का square plus plus students D G का स्क्वायर प्लस हम बोल देंगे ई जी का स्क्वायर। अच्छा स्टूडेंट्स, ये पाइथागोरस थ्योरम है, हमें ये साइड पता थी, ठीक है, हमें ये साइड पता थी प्लस ये वाली साइड पता थी और पता क्या करनी थी डी जी। तो इधर से प्लस वाली चीज़ को उधर ले जाते हैं इक्वल टू के, वो क्या हो जाती है माइनस। और यहाँ पर भी वही काम हुआ कि प्लस वाले पॉइंट को हम दूसरी साइड ले गए, वो हो गया माइनस। इस वजह से टेन का स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर होता है हंड्रेड, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, और हंड्रेड में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे आ जाएगा सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव को हमने जैसे ही स्क्वायर रूट इसका निकालते हैं तो सेवेंटी फाइव का स्क्वायर रूट बन जाता है D G equal to five root three centimetre. अच्छा स्टूडेंट्स, अब हमें क्या करना है, अब हमको पता करना है डी ई एफ ट्रायंगल का एरिया। क्या पता करना है, डी ई एफ ट्रायंगल का एरिया। अच्छा, डी ई एफ ट्रायंगल का एरिया पता करने के लिए हम हाफ बेस इंटू हाइट का फॉर्मूला लगाते हैं। हाफ, अब देखो हाफ बेस इसका क्या है स्टूडेंट्स, बेस ये वाली लाइन है और हाइट क्या है, हाइट ये वाली लाइन है, ठीक है। हाइट और बेस का फॉर्मूला लगाया, तुरंत हमारे सामने क्या हुआ, half ten into five root three हो गया। और टेन इस हाफ से इस टेन को हमने काटा फाइव टाइम्स, फाइव इंटू फाइव कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, और रूट का थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है स्टूडेंट्स, आपको इतनी बात शायद समझ में आ रही हो और आगे भी इसी प्रकार से समझ आती रहेगी। आपको चैनल को लाइक करना है, सॉरी वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है आगे आने वाली और भी वीडियोस के लिए। और याद रखिएगा, इस बार हमें अपने मार्क्स बहुत ही अच्छे लाने हैं। लॉकडाउन के चक्कर में, कोविड के चक्कर में अपने मार्क्स ख़राब नहीं करने हैं, अच्छे एग्ज़ाम देने हैं अच्छे से और पास होकर आना है। स्टूडेंट्स, Hindimedium वालों के लिए भी यदि हम लोग बात करें तो उनके लिए भी बात कर लेते हैं। किसी समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज क्या होता है स्टूडेंट्स, वो त्रिभुज जिसके सभी जो हैं, जिसकी सभी साइड के सभी तरफ की जो लाइनें होंगी, जो रेखाएं होंगी, उन सभी रेखाएं एक दूसरे के बराबर होंगी, ठीक है, उसे समबाहु त्रिभुज बोलेंगे, याद रखना, ऐसा नहीं कि भूल जाओ भाई, मेहनत पे पूरा वो हो जाए।
तो जब किसी समबाहु त्रिभुज का हमें क्या पता करना होगा, किसी समबाहु त्रिभुज के बारे में उसकी हाइट या उसके क्षेत्रफल के बारे में जानना होगा, तो हम कैसे जानेंगे? वही पीछे बताया कि एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे। परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के बाद हम इस परपेंडिकुलर का क्या कर लेंगे, इस परपेंडिकुलर की लेंथ को, इस परपेंडिकुलर के माप को पता कर लेंगे। उसको पता करने के लिए हमने क्या बताया, जैसे ही परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं एक ट्रायंगल बन जाता है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, हाँ, जिसे हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इस राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग कौन सी थ्योरम लगा रहे हैं, कौन से सिद्धांत को लगा रहे हैं, सिद्धांत लगा रहे हैं पाइथागोरस सिद्धांत। और पाइथागोरस सिद्धांत क्या होता है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। उसको लगाने के बाद हमारी डीजी लाइन पता चल जाएगी और इस डीजी लाइन को पता करने के बाद हम क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगा देंगे, क्षेत्रफल का जो है सूत्र लगा देंगे। क्षेत्रफल के सूत्र को लगाने के बाद क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई। आधार गुणे ऊंचाई लगाएंगे जैसे ही, आधार हमारी दस है और ऊंचाई क्या है पाँच रूट का तीन। दस को जैसे दो से भाग करेंगे पाँच आ जाएगा, पाँच को पाँच से गुणा करेंगे रूट का तीन आ जाएगा, ठीक है। पाँच गुणे पाँच पच्चीस रूट का तीन स्क्वायर। स्टूडेंट्स इसी तरीके से look at the P Q R S, यदि किसी पी क्यू आर एस को हम एक आइसोसेलेस ट्रायंगल ले लें जो पी क्यू आर एस है। आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, ऐसा ट्रायंगल जिसकी दो साइड क्या होती हैं, दो साइड क्या होती हैं आपस में इक्वल होती हैं, ठीक है। हमको एक आइसोसेलेस ट्रायंगल ले लिया, मान लिया एक आइसोसेलेस है जिसकी एक साइड पाँच सेंटीमीटर, एक साइड और पाँच सेंटीमीटर है, और हमें इसका क्या करना है, इसका एरिया पता करना है। तो हमने इसका एरिया पता करने के लिए परपेंडिकुलर ड्रॉ करा। परपेंडिकुलर ड्रॉ करते ही हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल आ गया। राइट एंगल ट्रायंगल आते ही हमें परपेंडिकुलर पता करना पड़ेगा। इस परपेंडिकुलर को पता करने के लिए हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर हम कर देते हैं। तो जब हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर करेंगे तो पाँच सेंटीमीटर का स्क्वायर माइनस चार सेंटीमीटर का स्क्वायर, पाँच सेंटीमीटर का स्क्वायर होता है पच्चीस, चार सेंटीमीटर का स्क्वायर होता है सोलह, और माइनस करके आएगा नौ, और नौ किसका स्क्वायर होता है तीन का। तो पी एस जो साइड होगी हमारी वो क्या हो जाएगी तीन सेंटीमीटर। अब P Q R S triangle का अगर एरिया निकालना है तो half base into height, base क्या है क्यू आर, हाइट क्या है P S, half into eight into three. तो जैसे ही हमने एट को टू से डिवाइड करा हमारा आंसर आया फोर, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, हमारा आंसर कितना आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर का स्क्वायर।
Students, if we want to uh, find out the area of uh, scalene triangle, the length whose three sides are known but height is unknown, we could not calculate the height. अगर किसी की दो या तीन साइड दी गई हैं और हाइट हमें नहीं पता है तो वहाँ पे हम कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं किसको, हाइट को। इस वजह से हमने एक और फार्मूला निकाला है जिसे हम लोग कहते हैं हेरॉन्स फार्मूला। और हेरॉन्स फार्मूला के बारे में हम लोग बात अपने नेक्स्ट टाइम करेंगे, अगली स्टडी में करेंगे, आगे आने वाले समय में करेंगे, ठीक है। और बहुत ही डिटेल में करने वाले हैं, कोई दिक्कत नहीं है और किसी भी प्रकार की दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए। इसी प्रकार से हमारे Hindimedium के छात्रों के लिए भी जो है, हमारे Hindimedium वाले स्टूडेंट्स के लिए भी देख लेते हैं worksheet में आगे क्या है। समाद्विबाहु त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करनी हो, जैसे मान लो कोई P Q R S triangle दे दिया गया है। P Q R S triangle क्या, समाद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, समाद्विबाहु त्रिभुज, त्रिभुज जो होता है वो होता है तुम्हारा एक ऐसा त्रिभुज जिसकी दो तरफ की साइड्स क्या हो स्टूडेंट्स, इक्वल हो। दो तरफ की जो साइड होंगी वो इक्वल होंगी, एक जैसी होंगी, उन्हें बोला जाएगा समाद्विबाहु ट्रायंगल, ठीक है। और स्टूडेंट्स मान लो एक तरफ की साइड हमें 5 सेंटीमीटर दे दी गई है, दूसरी तरफ की साइड भी 5 सेंटीमीटर दे दी गई है और हमसे कहा गया पी एस पता करो। पी एस बराबर क्या हो जाएगा, पी क्यू का स्क्वायर माइनस क्यू एस का स्क्वायर। पी क्यू का स्क्वायर 5 है, क्यू एस का स्क्वायर 4 है, 5 का स्क्वायर 25, 4 का स्क्वायर 16, तो 25 माइनस 16 इक्वल टू क्या हो गया स्टूडेंट्स, 9 हो गया। और पी एस हमारी कितनी हो गई, 9 हो गई। और इसका क्षेत्रफल पता करना है तो हाफ आधार गुणे ऊंचाई, यानी कि one by two eight into three, eight को डिवाइड करेंगे 2 से, 4 आ जाएगा, 4 इंटू थ्री क्या हो जाएगा, 12 हो जाएगा स्टूडेंट्स, 12 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। स्टूडेंट्स यदि हम बात करते हैं किसी विषम विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए, तो स्टूडेंट्स इसमें तीनों साइड पता होने के बावजूद भी हम क्या कर सकते हैं, इसकी ऊंचाई का पता नहीं लगा सकते हैं। इस वजह से यहाँ पर जिस सूत्र का प्रयोग करा जाएगा वो हीरो के सूत्र का प्रयोग करते हैं, तो जिसके बारे में हम अपनी आगे आने वाली क्लासेस में डिस्कस करेंगे, आगे आने वाली worksheet में डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स आपकी worksheet में कुछ स्वयं प्रयास कीजिए प्रश्न दिए गए हैं, खुद से जो प्रश्न करने हैं। पहला प्रश्न है कि उस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसका प्रत्येक भुजा क्या है, 12 सेंटीमीटर की हो। समबाहु त्रिभुज की क्या करनी है हमें, एक क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी भुजा कितनी हो, 12 सेंटीमीटर हो। अच्छा, englishmedium वाले भी देख लें अपना प्रश्न क्या है कि find the area of quadrilateral If the length is 12 centimetre. इसको किस प्रकार से सॉल्व करेंगे तो स्टूडेंट्स बात कर लेते हैं हम लोग किस प्रकार से इसको सॉल्व। स्टूडेंट इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल, क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल अर्थात समबाहु त्रिभुज का निर्माण करेंगे। समबाहु त्रिभुज क्या होता है? समबाहु त्रिभुज वो त्रिभुज होता है जिसकी सभी साइडें क्या होती हैं, सभी भुजाएं क्या होती हैं, एक समान होती हैं, इक्वल होती हैं। तो 12 हमसे कहा गया है एक 12 सेंटीमीटर का, एक 12 सेंटीमीटर भुजा वाला या एक 12 सेंटीमीटर साइड वाला समबाहु त्रिभुज है। समबाहु त्रिभुज बनाने के बाद स्टूडेंट्स हम करेंगे क्या, जो उसका बेस होगा उस बेस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे जो ए से डी तक जाएगा। जो ए से कहाँ तक जाएगा स्टूडेंट्स, डी तक जाएगा। और ए से डी तक ये जो परपेंडिकुलर जा रहा है, ये परपेंडिकुलर इस बेस को 6 और 6 के दो इक्वल पार्ट्स में क्या कर देगा, डिवाइड कर देगा। इसके डिवाइड करने के बाद हम क्या करेंगे, हम राइट एंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगाएंगे और ए बी और डी राइट एंगल ट्रायंगल ले लेंगे। यहाँ से हम डी पता करेंगे और पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे। डी का square is equal to B का स्क्वायर माइनस बी डी का स्क्वायर कर देंगे। डी का स्क्वायर बी ए बी का जो स्क्वायर होगा, ए बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, 144, क्योंकि ए बी हमारी 12 सेंटीमीटर की है, उसका स्क्वायर कर देंगे 144 आ जाएगा। उसी प्रकार से बी डी जो है हमारी 6 सेंटीमीटर की, 6 सेंटीमीटर का स्क्वायर करेंगे और हमारा क्या हो जाएगा, 36 आंसर आ जाएगा। तो 44 माइनस 36 में से 44 को माइनस कर देंगे, 44, 144 में से 36 को जब माइनस करेंगे तो 108 आ जाएगा। और ये जो 108 होगा ये हमारा ए डी का स्क्वायर होगा। और ए डी पता करने के लिए हम क्या कर देंगे, इस पर रूट लगा देंगे, जिससे 108 सेंटीमीटर रूट में आ जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, एरिया पता करेंगे। और एरिया पता करने के लिए हम क्या करेंगे, फॉर्मूला लगाएंगे। ए, हम कौन से ट्रायंगल का एरिया पता कर रहे हैं, ए बी सी ट्रायंगल का। इसके लिए हमने फॉर्मूला अप्लाइड करा और फॉर्मूला अप्लाइड क्या करा, half base into height. Half base into height का फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद स्टूडेंट्स हमने क्या करा, हमने बेस की वैल्यू रखी 12, हाइट की वैल्यू लिखी रूट में 108 और 12 को 2 से डिवाइड करा, आंसर हमारा आया 6। और ये जो 6 है, 6 रूट में 108 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा पहले क्वेश्चन का। स्टूडेंट जो दूसरा क्वेश्चन है हमारा, दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन है find the area of an isosceles triangle. एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसकी लेंथ जो है इक्वल लेंथ वाली साइड जो है वो 10 सेंटीमीटर की है और थर्ड साइड जो है वो 16 सेंटीमीटर की है। एक सम एक समद्विबाहु त्रिभुज जो है उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, जिसकी भुजाएं जो हैं समान भुजाएं 10 सेंटीमीटर की हैं और जो तीसरी भुजा है वो 16 सेंटीमीटर की। समबाहु त्रिभुज क्या होता है, जिसकी दो साइड्स क्या होती हैं आपस में इक्वल होती हैं, उसे बोलते हैं समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज बना लेंगे, उसकी जो इक्वल वाली साइड होगी या बराबर वाली जो साइड होगी वो 10 सेंटीमीटर की रख देंगे और जो तीसरी साइड होगी उसे हम 16 रख देंगे। 16 वाले को आधार मानकर हम उस पर क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे जो ए डी परपेंडिकुलर होगा। इस ए डी परपेंडिकुलर को ड्रॉ करने के बाद हमारे पास एक ट्रायंगल मिल जाएगा, A B D triangle. A B A B D triangle में पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे और डी ए डी पता कर लेंगे। ए डी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर हो जाएगा माइनस बी डी का स्क्वायर हो जाएगा। ए डी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, बी का, ए बी का स्क्वायर। ए बी कितनी है हमारी, 10 सेंटीमीटर की है, ये देखो, और उसके बाद 10 सेंटीमीटर का स्क्वायर 100 होता है। दूसरी साइड बी डी हमारी जो है वो कितनी है, 8 सेंटीमीटर की है और 8 का स्क्वायर क्या होता है, 64 होता है। उसके बाद क्या करेंगे हम, उसके बाद हम करेंगे क्या, हम 100 में से 64 को माइनस करेंगे, हमारा आंसर आएगा 36। 36 क्या होता है स्टूडेंट्स, 36 हमारा क्या आया, ए डी का स्क्वायर। खाली ए डी पता करने के लिए हम 36 किसका स्क्वायर है, 6 का है, तो ए डी बराबर क्या हो गया, ए डी बराबर स्टूडेंट्स हमारा आ गया जाके 6 सेंटीमीटर। ए डी बराबर हमारा क्या आ गया स्टूडेंट्स, 6 सेंटीमीटर आ गया। इसके बाद एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालेंगे। एरिया ऑफ ट्रायंगल कौन सा, A B C, A B C area of triangle निकालेंगे half base into height formula लगा के। One by two into sixteen into six कर देंगे, तो वन बाई टू को जैसे ही डिवाइड करेंगे, 16 को 2 से डिवाइड करेंगे 8 आएगा और 8 इंटू सिक्स क्या हो जाएगा, 48 हो जाएगा। 48 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारे सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर है। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, आप सभी को मैं धन्यवाद करता हूं। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इसको लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे आने वाली वीडियोस का इसी प्रकार से लाभ उठाते रहिए। धन्यवाद।